जिस गर में ये पांच चीजे पाई जाती हैं वहां मातालक्षमी कभी विवास नहीं करती हैं। वास्तो सास्तर के अनसार कुछ ऐसे नियम ऐसी चीजों के बारे में बताया गया है जो गर की तरक्की और सम्रद्ध को आने से रोकती हैं। गर की बरकत को खत्म कर देती हैं और धन की कमी को पैदा करती हैं। हमें हमेशा इस बात का द्यान रखना चाहिए कि हमारे गर में ऐसी कौन कौन सी चीजे हैं जो हमारे गर में नकारात्मक उर्जा को बढ़ावा दे रही हैं। हमें इन चीजों को कभी भी अंदेखा नहीं करना चाहिए आईए जानते कौन सी ऐसी वे पांच चीजें हैं पहली कबूतर का गोसला पच्छीयों का गर में आना सुब माना जाता है लेकिन कबूतर अगर आपके गर में गोसला बना दे तो ये अच्छा नहीं माना जाता लेकिन ये गोसला किसी का आसरा भी हो सकता है तो हमें इस बात का खास ध्यान रखना है कि कहीं कबूतर ने उसमें अंडे तो नहीं दे दिये अगर ऐसा है तो हमें इंतिजार करना चाहिए और जब बच्चे उड़ जाए तभी गोसला तोरना चाहिए दूसरा मकडी का जाला वास्तु की द्रश्टी से गर में मकडी का जाला अच्छा नहीं माना जाता ये दुर्वाग पूर्ण घटनाओं का संकेत होता है इसलिए गर में कहीं पर भी मकडी का जाला देके उसे तुरन थटा दें मकडी का जाला आपके जीवन में तरक्की को रोकता है और गर में संकट पैदा करता है इसलिए इसे तुरन थटा देना चाहिए तीसरा मदुमक्की का च्छता मदुमक्की को माता लच्छिमी का एक रूप बताया गया है लेकिन अगर उस मदुमक्की का कलर पीला है और वसाथ वाली मदुमक्की नहीं है तो ऐसा कहा जाता है कि मदुमक्की खराब किस्मत और गरीबी को ने उता देती है इसलिए इसे अपने घर से तुरंद धटा दे यह काफी खतरनाक होती है इसलिए इसे हटाने के लिए पेसेवर की सायता ले माना जाता है कि मदमक्की के चत्ते के अंगिनत छेद आपके जीवन को छत भी छत कर देते हैं इसलिए अगर आपके घर में मदमक्की का चत्ता दे तो इसे तुरंद धटा दे चौथा टूटा हुए दरपन घर में नकारातमक्ता को बढ़ावा देता है और लच्चमी के आगमन में बिग्न पैदा करता है तूटा हुए दरपन आपके घर के वास्तु को पूरी तरह खराब कर देता तूटे हुए दरपन को गरीबी का प्रतीक माना जाता है इसलिए इसे घर से तुरंद धटा देना चाहिए तूटे हुए दरपन को हटाने से घर में मौझूद नकारात्मकता भी नश्ट हो जाती है पांचुआ पुराने तार घर में पड़े पुराने बिजली के तार को हटा देना चाहिए जो कि लंबे समय से प्रियोग में ना आ रहे हो माना जाता है कि पुराने तार आपके जीवन को पूरी तरह से उलजा देते हैं इसके अलावा अगर कोई भी बिजली का उपकरन काम करना बंद कर दे तो उस उपकरन को तुरंद ठीक करवा लेना चाहिए या फिर उसे बाहर फेक दे जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें